बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स, आज हम लोग पढ़ने जा रहे हैं terminologies used in coordination compounds. जैसे कि मैंने आपको अपनी पिछली वीडियो में बताया था कोऑर्डिनेशन कंपाउंड किनको कहा जाता है, तो कोऑर्डिनेशन कंपाउंड्स के बारे में मैंने आपको बताया था वो क्या होते हैं, कैसे वो बनते हैं, उनमें क्या मतलब फिनोमेना यूज़ होता है, मतलब किस तरह से बनते हैं, कौन से एलिमेंट के साथ बनते हैं, वो सब मैंने बताया था। तो आज हम लोग इनकी टर्मिनोलॉजीज़ पढ़ने जा रहे हैं, इनकी टर्म्स पढ़ने जा रहे हैं जिनमें यूज्ड होंगी। तो अगर आप मेरे चैनल पे नए हैं या फिर आपने इससे पहले मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो काइंडली आप चैनल जाकर सब्सक्राइब कर दें, साथ ही साथ बेल आइकन को भी प्रेस कर दें आपको, ताकि आपको मेरे चैनल की न्यू अपडेट्स रिसीव होती रहें। तो चलें बिना टाइम वेस्ट किए अपनी वीडियो को स्टार्ट करते हैं। कोऑर्डिनेशन कंपाउंड की कोऑर्डिनेशन कंपाउंड की जो टर्म्स हैं उनमें एक आता है कॉम्प्लेक्स आयन, फिर दूसरा आता है central metal, ligand, coordination number and coordination sphere, charge and coordination sphere and chelates. आज हम लोग यही पढ़ने जा रहे हैं। तो उम्मीद करती हूँ आपको समझ भी आएगी। मैं इंशाल्लाह आपकी कॉन्सेप्ट क्लियर करने की भी कोशिश करूँगी। तो इंशाल्लाह इंशाल्लाह यकीन करती हूँ, उम्मीद करती हूँ आप लोगों को अच्छी तरह समझ आएगी। आपको रट्टा लगाने की भी ज़रूरत बिल्कुल नहीं पड़ेगी। आप लोग इजीली जब आप अपना कंसेप्ट क्लियर कर लेते हैं तो आपको याद करना इजी हो जाता है। तो कंसेप्ट क्लियर करूँगी, रट्टा मारना ज़रूरी नहीं होता, रट्टा भूल भी जाता है, कंसेप्ट क्लियर हो तो वो कभी भूलता भी नहीं है। सबसे पहले हम लोग कम्प्लेक्स आयन की तरफ आ जाते हैं, जो पहली टर्म है। तो कम्प्लेक्स आयन्स कौन से होते हैं? ये आयन्स पॉजिटिव भी हो सकते हैं और नेगेटिव भी हो सकते हैं। यानी मतलब जिस तरह हमारे पास कैटाइन एनाइन्स होते हैं ना, उसी तरह ये भी कैटाइन और एनाइन हो सकते हैं। लेकिन कैटाइन एनाइन कुछ इस तरह होता है जिस तरह आप C L negative N A positive, ये इस तरह, लेकिन ये कम्प्लेक्स आयन्स नहीं है, ठीक है। ये इंडिविजुअल बोल सकते हैं आप इनको, ये मतलब अकेले आयन हैं, ठीक है। लेकिन ये कम्प्लेक्स आयन्स हैं, मतलब बहुत बड़े आयन बनते हैं, मतलब जिसमें शायद कंपाउंड हो सकता है, मॉलिक्यूल हो सकता है, कुछ भी हो सकता है। आगे हम पढ़ते हैं वो कौन से आयन्स हैं, वो क्या, वो कौन से कंपाउंड हैं या फिर मॉलिक्यूल्स हैं, वो क्या चीज़ है जो कम्प्लेक्स आयन जिसको दी कहा जाता है। यहाँ पर मैं एक एग्जांपल ले रही हूँ, तो इसी को आगे हम लोग करते हैं, ठीक है।
यहाँ पर मैंने एग्जांपल ली है फेरम साइनाइड की। तो इसको रिएक्शन कराया है मैंने calcium cyanide sorry potassium cyanide के साथ। तो इसमें ये है कि जब इसको मैंने इसका रिएक्शन कराया पोटाशियम साइनाइड के साथ तो पोटाशियम साइनाइड जो है ये फेरे पोटाशियम फेरेट साइनाइड बन गया। तो ये पोटाशियम फेरोसाइनाइड बन गया। अब पोटाशियम फेरोसाइनाइड को जब हमने वाटर में डाला, एक्वा सोल्यूशन में डाला, तो आयनाइजेशन का प्रोसेस हुआ। उसके बाद जो है फेरोसाइनाइड आयन नहीं मिला हमें, हमें हमें मिला है मतलब फेरो मतलब फेरस का अलग अलग से आयन और साइनाइड के अलग से आयन नहीं मिला। ये दोनों फिर भी कम्प्लेक्स फॉर्म में है, इसीलिए इसको कहा जाता है कम्प्लेक्स आयन। जबकि आपके पास यहाँ पे फोर पोटाशियम के मालिक्यूल्स हैं, सॉरी आयन हैं, तो अब ये मतलब सिंगल फॉर्म में है, जबकि ये जो है मॉलिक्यूलर फॉर्म में है, कम्प्लेक्स फॉर्म में है, इसी वजह से इसे कहा जाता है कम्प्लेक्स आयन। ये पॉजिटिव भी हो सकता है, नेगेटिव भी हो सकता है, लेकिन ये एक इंडिविजुअल नहीं होता, अकेला नहीं होता, ये कम्प्लेक्स फॉर्म में होता है, इसीलिए इसे कहा जाता है कम्प्लेक्स आयंस। ये यूज़ होते हैं हमारे कोऑर्डिनेशन कंपाउंड में, जिस तरह ये भी कोऑर्डिनेशन एक कंपाउंड है जिसमें एक पॉजिटिव और एक नेगेटिव मतलब चार्ज बनता है और ओवरऑल जो होता है वो मालिक्यूल जो होता है न्यूट्रल होता है। अब देखें यहाँ पर ओवरऑल मालिक्यूल न्यूट्रल है, यहाँ पे आके आयनाइजेशन होगी, लेकिन आयनाइजेशन दोनों की बराबर है, यानी इसकी फोर के मतलब एक पोटाशियम पोटाशियम की प्लस वन होती है तो फोर पोटाशियम की प्लस फोर होगी, और यहाँ पे जो है minus four plus four minus four is equal to zero. तो ओवरऑल मालिक्यूल जो है वो आ, हमेशा जो है वो स्टेबल होता है और न्यूट्रल होता है। जो नेक्स्ट टर्म है वो है जी सेंट्रल मेटल एटम और आयन। इसकी जो एग्जांपल है वो मैं यहीं से ले लेती हूँ। अब आप यहाँ पर देखें, यहाँ पे दो मेटल्स हैं, फेरम भी है और दूसरा जो है साइनाइड भी है, ठीक है। लेकिन इन दोनों में से अब कौन सा ऐसा मेटल है जिसको कहा जाता है सेंट्रल मेटल? अब यहाँ पे जो है सेंट्रल मेटल वो ये है फेरम, जो कि राउंड ब्रैकेट्स में होगा उसे कहा जाएगा लीगेंड, और जो राउंड ब्रैकेट के अलावा भी होगा उसको लीगेंड लीगेंड कहा जाएगा, जो कि एक मेटल के साथ जुड़ा होगा, सेंट्रल मेटल के साथ। अब यहाँ पर हम लोग एक मतलब सेंट्रल मेटल को हम लोग डिनोट कर लेते हैं एम से, और इसको आसपास से इसकी बॉन्डिंग बनी हुई है, मतलब जितने भी एटम्स होंगे, जितने भी एलिमेंट्स होंगे, जितनी भी ज़्यादा ये बॉन्डिंग बनाएगा अपनी, तो उसको मतलब उसको उसके जिस जिस मेटल के साथ बनाएगा, मतलब जो चीज़ दरमियान में मौजूद होगी उसको कहा जाता है सेंट्रल मेटल। तो अब एक मेटल की जो एबिलिटी है वो अपने साथ अपने साथ मतलब ten to fourteen coordination covalent bond बना सकता है, क्योंकि डी ऑर्बिटल में जो है टेन एलिमेंट हैं, जबकि एफ ऑर्बिटल में फोर्टीन एलिमेंट हैं। तो वो मतलब इसी के अकॉर्डिंग वो ज़्यादा भी, जितने ज़्यादा बना सकता है, अगर वो एटम बड़ा है, एलिमेंट बड़ा है तो वो ज़्यादा बॉन्ड बना सकेगा, और अगर वो छोटा है तो वो कम मतलब बॉन्ड बना सकेगा। अब ये उस पर डिपेंड करता है कि वो कितने बॉन्ड बना सकता है, लेकिन जो दरमियान में एटम होता है या फिर एलिमेंट या मेटल जो भी होता है उसको कहा जाता है सेंट्रल मेटल या फिर आयन। अब वो आयन की फॉर्म में है तो वो आयन मतलब सेंट्रल मेटल आयन बन जाएगा, अगर वो एटम की एटॉमिक फॉर्म में है तो उसे सेंट्रल मेटल एटम कहा जाएगा। इसके लिए जस्ट इजी सी बात है कि मतलब जो भी एटम दरमियान में मौजूद होगा, जिसको जिसने बॉन्डिंग में मतलब जिसके आसपास बॉन्डिंग हुई होगी, जिसके साथ कोऑर्डिनेशन कोवेलेंट बॉन्ड बना होगा, उसको कहा जाएगा सेंट्रल मेटल या फिर आयन, अगर वो आयनिक फॉर्म में है तो। यहीं पर आप देख सकते हैं यहाँ पे आयरन और यहाँ मतलब यहाँ पे यहाँ पे आयरन बना हुआ है, मतलब मेटल सेंट्रल मेटल, और यहाँ पे भी आयरन ही है। साइनाइड जो है ये लीगेंड की तरह यूज़ हुआ हुआ है, लीगेंड है यहाँ पर। और ये जो यहाँ पे पोटाशियम है, ये जो पोटाशियम है ये एक कैटाइन है, मतलब इसके साइड एक साइड पे कैटाइन होता है, एक साइड पे एनाइन होता है। ये आगे जाके हम लोग पढ़ेंगे इसके बारे में, इसके जो आगे रूल्स हैं उनके बारे में पढ़ेंगे, जो आईयूपैक सिस्टम ने दिया है, तो आगे हम वो ब्रीफली डिस्कस करेंगे। अभी के लिए सिर्फ इतना है, सेंट्रल मेटल एटम या फिर आयन वो होता है जिसके जो मतलब जो मेटल होता है, ट्रांजिशन एलिमेंट होता है, और उसके आसपास जो कोऑर्डिनेशन कोवेलेंट बॉन्ड बना, मतलब वो कितने भी कोऑर्डिनेशन कोवेलेंट बॉन्ड बनाता है, उसको जितने भी जितने भी मतलब कोऑर्डिने उन्होंने घेरा होता है एलिमेंट्स ने, उनको उसको मतलब दरमियान में जो होता है सेंट्रल एटम कहलाता है, ठीक है, या फिर सेंट्रल में आयन कहलाता है। और नेक्स्ट टर्म is ligand. अब सोचने की बात यह है लीगेंड क्या है। अभी भी मैंने यहाँ पे लीगेंड का नाम यूज़ किया था तो दिमाग में क्वेश्चन तो ज़रूर आया होगा what is ligand. तो यहाँ पे मैंने बताया था साइनाइड लीगेंड है, क्या लीगेंड है, कैसे लीगेंड है। तो आज अभी मैं यही बताने वाली हूँ what is the ligand. इसकी डेफिनेशन क्या है, the species which donates electron pair is called ligand. जिस तरह ऊपर एग्जांपल में मैंने आपको बताया था, मतलब ये जो मैंने एग्जांपल दी थी इसमें आपको बताया था, जो आयरन है ये भी मेटल है, साइनाइड भी एक मेटल है, लेकिन इन दोनों में सेंट्रल मेटल ही है, साइनाइड इसको क्यों कहा गया है? तो यही बात है, साइनाइड ने जो है अपना इलेक्ट्रॉन जो है, इलेक्ट्रॉन पेयर्स जो हैं वो फेरम फेरम को, आयरन को जो है डोनेट किए हैं, इसी वजह से जो है साइनाइड जो है इसको लीगेंड कहा जाता है। कोई भी एटम या कोई भी एलिमेंट जब वो आ, मतलब किसी भी मेटल को आ, देता है अपना आय अपना इलेक्ट्रॉन पेयर, कोई दो भी हो सकते हैं, ज़्यादा उससे ज़्यादा भी हो सकते हैं, जितने भी वो पेयर डोनेट करता है उसको कहा जाता है लिगेंड। अब आपको लिगेंड के तो ये मतलब आ, इसका कंसेप्ट क्लियर हो चुका होगा लिगेंड क्या है। अब लिगेंड की एक और बात है, इट मे बी न्यूट्रल या फिर या फिर ये नेगेटिव भी हो सकता है, या नेगेटिव हो सकता है, न्यूट्रल हो सकता है और पॉजिटिव भी हो सकता है, ठीक है। ये इस पे डिपेंड करता है ये क्या हो सकता है, ठीक है। तो अब ligand, complex ion, central metal atom ion, ligand, और इसके बाद नेक्स्ट जो इसकी आ जाती है। अच्छा, लिगेंड की एक और बात भी है, लिगेंड जो है मोनोडेंटेट भी हो सकता है, मल्टीडेंटेट हो सकता है, बाइडेंटेट हो सकता है, ट्राइडेंटेट हो सकता है, टेट्रा, पेंटा, हेक्सा, और अगर आप कलेक्टिवली इनको कहो तो पॉलीडेंटेट या फिर मल्टीडेंटेट भी हो सकता है। अब मल्टीडेंटेट मोनोडेंटेट से क्या मुराद है ये मैं भी आपको बताती हूँ क्या मुराद है इससे। इसको मोनोडेंटेट भी कहा जाता है, साथ ही साथ इसको यूनिडेंटेट भी कहा जाता है। अब इसके नाम से एक बहुत इम्पोर्टेंट बात जो है वो ज़ाहिर होती है, वो क्या है? वो ये है कि मोनोमीन हमने पहले भी पढ़ा है, mono, di, tri, tetra, hexa, penta, ये सब हमने पढ़ा है। तो इसमें मोनो का मतलब क्या है, अब आपको मैंने बताया ही है। तो मोनो का मतलब है वन और डेंटेट का मतलब है आ, आ, दांत या टीथ आप कह सकते हो या टूथ, चलो टूथ कर देते हैं। अब मोनोडेंटेट जो है इसके बारे में जो है mono mean one, dentate mean यानी एक दांत वाला, या फिर यूनिडेंटेट दो दांत वाले, मतलब एक दांत वाला। तो इससे अब क्या मुराद है, किसी भी मेटल का कोई आयन, मतलब किसी भी आ, किसी भी एटम का कम्प्लेक्स कंपाउंड का, कोऑर्डिनेशन कंपाउंड का कोई ऐसे तो मतलब कोई दांत है नहीं है जिसको हम कह रहे हैं मोनोडेंटेट यानी एक दांत वाला, दो दांत वाला, तीन, चार, पाँच, ढेर सारे दांतों वाला। तो अब ये कौन सी ऐसी बात है जिसको ये कह रहे हैं मोनोडेंटेट, किस वजह से इसको मोनोडेंटेट कहा जा रहा है, ये आपको मैं एक एग्जांपल से क्लियर कर देती हूँ ताकि आपको इजीली समझ आ जाए। इसके बारे में एक डेफिनेशन है वो हम पहले लिख लेते हैं। The ligand which possess only one donor site are called monodentate or unidentate.
इसका मतलब मतलब ये कि कोई भी लीगेंड जो है वो सिर्फ़ और सिर्फ एक डोनर मतलब एक इलेक्ट्रॉन पेयर डोनेट कर सकता है, जैसे कि cyanide negative and fluorine negative, chlorine negative and O H negative मतलब आयनिक फॉर्म में, या फिर कार्बोमोनोक्साइड एन एच थ्री, ये सब जो हैं ये सिर्फ और सिर्फ एक एक मतलब इलेक्ट्रॉन पेयर डोनेट कर सकते हैं, इस वजह से उनको कहा जाता है मोनोडेंटेट, यानी जस्ट ये एक कोऑर्डिनेशन कोवेलेंट बॉन्ड बना सकते हैं, इसलिए उनको कहा जाता है मोनोडेंटेट, यानी उन्होंने एक दांत से एक दांत से उन्होंने मेटल को पकड़ा हुआ है, बाकी सब दांतों से नहीं पकड़ा हुआ। इसी तरह बाय ट्राई टेट्रा सब में होता है, यानी यही केस जो है मतलब तमाम आ, मतलब बाकी डेंटेट्स के साथ भी होता है, जैसे bi tri tetra penta hexa dentates वगैरह, तो इनके साथ होता है। वहाँ पर क्या होता है, यहाँ पर दो बांड थे, मतलब एक बांड थे, दो तीन चार पाँच ऐसे ही होता है। करते करते जब फाइव साइड से मतलब जो बाय से जो मतलब बाय से ट्रा ट्राई टेट्रा हेक्सा पेंटा मतलब पोली तक जाते हैं, पोलीडेंटेट्स तक, उनको कहा जाता है कीलेट्स। इनके बारे में हम आगे पढ़ेंगे, लेकिन वो मैं आपको पहले ही बता रही हूँ कि कीलेट्स कहा जाता है। अब कीलेट क्या है, कीलेट जो निकला है लफ्ज़ क्ला से, क्ला किस चीज़ का, क्रैब का क्ला मतलब उसके क्लास के साथ पंजा बोलते हैं। जब कोई आइटम जो होता है उसको हम पकड़ मतलब उसको ज़्यादा कंपाउंड ने घेर लिया होता है तो उसको कहा जाता है कीलेट। करते हैं आगे मल्टीडेंटेट या फिर पॉलीडेंटेट की तरफ। अब मल्टीडेंटेट भी वही है, मैंने भी आपको पहले ही इसका जिक्र किया, जो बाय से लेकर मतलब बाय ट्राई टेट्रा हेक्सा जितने भी ज़्यादा होंगे ना, मतलब मोनो के बाद जितने भी होंगे उन सबको कहा जाएगा पॉलीडेंटेट, यानी उनमें ढेर सारे मतलब कोवेलेंट मतलब कोऑर्डिनेट कोवेलेंट बॉन्ड बने हुए होंगे। जैसे कि एग्जांपल है मल्टी या फिर पॉलीडेंटेट जो है, इसका क्या, ये जो है मतलब ये लीगेंड जो है इसकी डेफिनेशन कुछ ऐसे है, the ligand which possess more than one donor site are called multidentate या फिर पॉलीडेंटेट, यानी वो लीगेंड जो कि दो से दो से ज़्यादा या फिर मतलब एक से ज़्यादा जो है अपनी डोनर साइट्स प्रोवाइड करता है, सो कहा जाता है पॉलीडेंटेट या फिर मल्टीडेंटेट। तो इसकी एग्जांपल्स हैं। एग्जांपल में मैंने ये कुछ कम्प्लेक्स Compounds लिखे हैं। ये जो कम्प्लेक्स Compounds हैं इनमें मतलब अब हर ये जितने भी तीनों मैंने लिखे हैं इन तीनों में जो है सिक्स कोऑर्डिनेशन कोवेलेंट बॉन्ड बन रही है। ये ऊपर मैंने इसकी डेफिनेशन लिखी है, आप देख सकते हैं। The ligand which possess more than one bond और donor sites is called polydentate या फिर मल्टीडेंटेट। इसमें बाई भी हो सकता है, ट्राई भी हो सकता है, टेट्रा भी हो सकता है, पेंटा भी हो सकता है, हेक्सा, हेप्टा, ऑक्टा जितने भी हो सकते हैं आगे हो सकते हैं। इन सबको कहा जाता है मल्टी या फिर पॉलीडेंटेट। तो अगर आपको ये मतलब लिखनी है ये वाली डेफिनेशन तो आप वीडियो को पास करके आप लिख सकते हैं, या फिर आपको एग्जांपल्स भी लिखनी है तो आप ये वीडियो को पास करके आप लिख सकते हैं। तो इसमें क्या है, इन सब में सिक्स बॉन्ड बने हुए हैं। अब आप देखें।
यहाँ पर जो है देखें, यहाँ पर एक आपके पास कोबाल्ट है। कोबाल्ट के साथ फोर एन एच थ्री जुड़े हुए हैं और two chlorine atom. Four plus two is equal to six, यानी सिक्स कोवलेंट मतलब कोऑर्डिनेट कोवलेंट बॉन्ड बने हुए हैं। यहाँ पर कॉपर के साथ सिक्स एन एच थ्री जुड़े हुए हैं, इसलिए आपको समझ आ रहा है। ये जो है, ये एनाइन है, यहाँ पर भी एनाइन है, ये कैटाइन है। ये आगे हम जब रूल पढ़ेंगे तो उसमें आपको बताऊंगी तो उसमें क्या है, ये कैटाइन एनाइन का क्या मतलब है, ये बनते कैसे कोऑर्डिनेशन कोवलेंट Compounds. यही जो है मतलब मतलब जितने भी ज़्यादा होंगे ना पोली डेंटेट जो है, पोली का मतलब ही ज़्यादा होता है। बाय ट्राई जितने भी एक दो तीन दो नहीं दो से एक के बाद दो तीन चार पाँच छः जितने भी होते हैं उन सबको कहा जाता है पोली मल्टीडेंटेट। तो आज के लिए बस इतना ही, बाकी टर्म्स जो है हम अपनी नेक्स्ट वीडियो में पढ़ेंगे और उनको करेंगे। तो अगर आपने इससे पहले मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो इसको सब्सक्राइब करते जाना और वीडियो को लाइक करना मत भूलना, और साथ साथ ही साथ इसके बेल आइकन को भी प्रेस करना ताकि आपको जो है मेरे चैनल की न्यू अपडेट्स मिल सके। और जहाँ से आपको समझ नहीं आती तो कमेंट बॉक्स में आप मुझसे पूछ सकते हैं। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा, मुझे दुआ में याद रखिएगा। Good bye.